मैन मिस्ट्री मीडिया के मुंह पर थूक दिया, इतना थूका कि वो बेचारे यहाँ दिखते ही नहीं है, इजराइल जा रहे हैं वो। और यही मोदी जी कहते थे कि क्या बहनों और भाइयों, सेना के जवान के नाम पे मुझको पहला वोट मिलेगा क्या? हाँ मिलेगा, भूतनी वालों तुम्हें मिलेगा। मैंने सुने थे सुने थे बेरहमी के मंजर बहुत, आज ये मंजर मैंने देख भी लिया। और जिसको दिया था देश की हिफाजत का ठेका, उसी के हाथ में खूनी खंजर देख भी लिया। सरकार है बेईमान है और निगाह बना रखी है, सब दिखता है। आजम खान 2024 का जो इनका टारगेट है वो ख़त्म हो जाता, बेकार हो जाता, ध्वस्त हो जाता। तो इसलिए आजम खान साहब को निशाना बनाया गया है। इजराइल जाके वहाँ भूतनी के वो देते हैं समर्थन है, और मणिपुर दिखता नहीं इन्होंने। और ये दिखाइए जो सरकार की ये जो तानाशाही है ये जल्दी जाने वाली है। 2024 में इसके ऊपर लोग थूकने वाले हैं सरकार के ऊपर। देश को बदलने की जरूरत नहीं है, बदलना है तो इस देश का तानाशाह पीएम, प्रधानमंत्री, प्रवचन मंत्री नरेंद्र मोदी को बदलने की जरूरत है।
नमस्कार, मैं BEAUTY GIRI और आप देख रहे हैं national dastak। एक समय ऐसा था जब रामपुर में ही नहीं यूपी में आजम खान की तूती बोलती थी, लेकिन अब समय ऐसा आ गया है, सजा सुना दी है सात साल की और आजम खान अब जेल में बंद है। हमारे साथ मौजूद हैं नरेंद्र NANDA BHAI, आजम खान के बेहद खास हैं। कभी, अ, आजम खान इनसे मिलने इनके घर पे आते हैं तो कभी ये उनसे मिलने रामपुर जाते हैं। आपसे जानेंगे कि ये जो सज़ा मिली है उन्हें, गिरफ्तारी हुई, जेल चले गए, क्या कहेंगे, कितना मतलब आपका क्या मानना है इस
ये हमें पहले से पता था, माननीय आजम खान जी को ही पता था कि सज़ा क्या और इंसाफ क्या और न्याय क्या। न्याय और इंसाफ जैसी चीज़ नहीं है। एक हुक्मरान होता है ना, जो सत्ता पे देख रहे हो तानाशाह शासक बैठे हुए हैं, तो तानाशाह शासकों का एक हुक्म था जिसको, अ, देश के जो लोअर कोर्ट है उस अदालत ने उसको तामील के रूप में पेश करा।
सुप्रीम कोर्ट हो या लोअर कोर्ट हो, कोर्ट तो कोर्ट ही है ना, सबूत देखते हैं उसके बाद सजा सुनाते हैं।
देखिए, अरे मैडम,
तो क्या आप कोर्ट की अवमानना करेंगे?
कौन सी अवमानना हो गई? आप मुझे बताओ ना, सजा किस चीज़ पर सुनाई है? इससे संबंधित अरे मैडम, फर्जी डॉक्यूमेंट किसके नहीं बने हैं?
फर्जी डॉक्यूमेंट बनाए हैं। हम्म।
आप मुझे बताओ, फर्जी डॉक्यूमेंट पे जिस प्रकार के डॉक्यूमेंट बताए गए हैं उस पर आज तक कोई भी इस प्रकार की सजा नहीं हुई है, जुर्माना दिया गया है। तो इसका मतलब है आजम खान साहब को टारगेट किया गया है, टारगेट किया गया ना।
एक सौ चार पूरे केस ल-, केस दर्ज हैं उन पर।
ना ना, 104 है, 108 भी हो सकते हैं, एक मैं वो कहते हैं ना 1008 भी हो सकते हैं। हैं, ये तो महामंडलेश्वर बना दिए हैं।
मतलब आप एक आरोपी का समर्थन करेंगे खुले मैदान में?
कौन सा आरोपी भाई? देश की जनता है, आवाम है, हम लोग देश के नागरिक हैं और हमारा संविधान हमें इजाज़त देता है अपनी अभिव्यक्ति की आज़ादी करने का, समझे?
हम्म।
आप कोर्ट कहो, कुछ कहो, सबसे बड़ी अदालत होती है जनता की अदालत है, और जिस जनता की अदालत को संविधान बोलने की इजाज़त देता है, भारत का जो संविधान है जो बाबा साहेब ने जो बनाया, तो मैं कहता हूँ कि भाई बाबा साहेब की जो दौलत दौलत की पूंजी, बाबा साहेब की दौलत की पूंजी, मतलब पूंजी कहो कि दौलत की कुंजी, बाबा साहेब की दौलत की कुंजी, भारतीय संविधान ही है पूंजी।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज ज़रूरत है भारत के संविधान को बचाने की, लोकतंत्र को बचाने की। और
सरकार पर आप लोग आरोप लगाते हैं कि सरकार काम नहीं कर रही है, काम नहीं कर रही है, काम नहीं कर रही है। सरकार जब काम कर रही है तो आप लोग आरोपी का समर्थन कर रहे हैं और उनके उनके समर्थन में उतर जाते हैं।
देखिए सरकार क्या काम कर रही है, आप मुझे बताओ ना।
आरोपियों को सजा दिलवा रही है।
कौन से आरोपियों को सजा, आरोपियों को सजा मिली क्या? है?
आजम खान को मिली ना,
कौन भाई आजम खान है?
बेटे और पत्नी सहित जेल गए हैं, सात साल तक जेल में बंद रहेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। सरकार है बेईमान है, और निगाह बना रखी है, सब दिखता है आजम खान, और बेईमान नहीं दिखते हैं।
हम्म।
कुलदीप सिंह सेंगर नहीं दिखाता क्या इनको? है, उस बच्ची को मरवा दिया, उसके परिवार को मरवा दिया, उसके वकील को मरवा दिया, पूरे खानदान को मरवा दिया। लखीमपुर खीरी के वो दरिंदे नहीं दिखे जिन्होंने गाड़ियाँ चढ़ा दी थी किसानों के ऊपर, हैं, वो नहीं दिखे। हैं, बुलंदशहर में जो वो लड़की थी पिंकी लोधी, उसके साथ बलात्कार किया जिन्होंने, उसकी हत्या कर दी बलात्कार के बाद, वो नहीं दिखी। वो अपराधी आरोपी कहाँ गया है? क्योंकि जातिवादी गुंडा था वो, है, वही था पाखंडी, इसलिए छोड़े जा रहे हैं। वह
सबका नंबर आएगा धीरे धीरे।
ये नंबर आते आते ना, ये नंबर जो लगा रहे हैं राजनीतिकरण कर रहे हैं।
हम्म।
ये जानते हैं आजम खान साहब बाहर रहते हैं, तो ये जंगल जो राज है, कहीं ना कहीं आजम खान साहब एक शेर की तरह थे जो इस जंगल राज पर कायम ना हो जाते कहीं, और इसको सही कर देते जंगल राज को।
हम्म।
इन्हें लगता था भेड़ियों को कि आजम खान साहब बाहर खुले घूमेंगे तो कहीं ना कहीं 2024 का जो इनका टारगेट है वो ख़त्म हो जाता, बेकार हो जाता, ध्वस्त हो जाता। तो इसलिए आजम खान साहब को निशाना बनाया गया है। और मुझे लगता है 2024 तक कोई ना कोई इस तरीके के अड़ंगे लगाएंगे। ये चाहते नहीं है कि 2024 तक बाहर आएँ।
हम्म।
हैं गुंडे कभी भी।
प्रधानमंत्री को टारगेट कर रहे हैं आप।
अरे कौन प्रधानमंत्री? प्रधानमंत्री कहो, पीएम का मतलब प्रवचन मंत्री कहो, प्रधानमंत्री कह के भी हंसी सी आती है, मजाक सा लगता है अब तो। हैं?
माननीय प्रधानमंत्री, एक मंत्री पद कम से कम पद की तो गरिमा रखिए।
मैं कौन सा पद, जिस पद पर रह के देश की मट्टी खराब कर दी, सारे सरकारी संस्थान बेच दिए हों, बहन बेटियों की इज्जतें नीलाम कर दी हों, अस्मतें लुट रही हों, हैं, इजराइल जाके वहाँ भूतनी के वो देते हैं समर्थन, हैं, और मणिपुर दिखता नहीं इन्होंने।
प्रधानमंत्री का पद।
और कुछ जो है वो बच्चे, छोटे छोटे बच्चे इनके, वो जो कच्छे उछल रहे हैं, हमें भी भेजो इजराइल, हमें भी भेजो इजराइल, चले इजराइल इजराइल, भूतने क्यों वहाँ क्यों नहीं गए तुम मणिपुर? जब निर्वस्त करके घुमाया और तुम कह रही हो प्रधानमंत्री, यही है।
मणिपुर जाने लायक नहीं था, वहां पे दंगा भड़का हुआ था, हाँ। माहौल शांति का नहीं था, कैसे जाता कोई?
अच्छा अच्छा, इजराइल में शांति है, बिल्कुल बिल्कुल सही कहा।
समझे?
हम्म।
जब ही तो वहाँ गई है वो तुम्हारी मेन मिस्ट्री मीडिया की सुपरस्टार।
लाइव रिपोर्टिंग दिखा रही है, लाइव कवरेज कर रही हैं, क्या दिक्कत हो गई है आपको?
हाँ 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 तो लाए वहाँ, देख तो नहीं है, उन्हें कोई गोली नहीं मारता, समझे नहीं?
हम्म।
उन्हें देखता है हर हाँ, कौन से भारत के हैं वो?
भारत, भारत के है ना इसलिए। हाँ।
ये क्या मर गई थी जब ये ये नौटंकी बाज मेन मिस्ट्री मीडिया क्या मर गई थी क्या वहीं वहाँ जाने में मणिपुर में? और जब मणिपुर की बात करो इनसे तो कहते हैं मणिपुर शांत है। शांत का मतलब जानती हो मैडम?
क्या है?
जब भारत में किसी की मौत हो जाती है तो लोग कहते हैं फलाना आदमी शांत हो गया, तो मणिपुर का नाम क्या मरापुर हो गया है? हैं? आप मुझे बताओ, छह महीने से कोई अपडेट नहीं है मणिपुर की। और यही मोदी जी कहते थे कि क्या बहनों और भाइयों, सेना के जवान के नाम पे मुझको पहला वोट मिलेगा क्या? हाँ मिलेगा, भूतनी वालों तुम्हें मिलेगा। तुमने देश की मट्टी खराब कर दी है, देश की जो पूर्व सैनिक की पत्नी को निर्वस्त्र करके घुमाया है, उसकी इज्जत लुटवा दी तुमने, समझे नहीं? उसका बलात्कार करा, छोटी छोटी बच्चियों का बलात्कार करा, दौड़ा दौड़ा के उनको परेड करा करा के निर्वस्त्र घुमाया, गुप्तांगों को छेड़ा गया। क्या यही सरकार है तुम्हारी? है? मैं कहता हूं, फिर कहता हूं कि मैंने सुने थे, मैंने सुने थे बेरहमी के मंजर बहुत, मैंने सुने थे, सुने थे बेरहमी के मंजर बहुत। आज ये मंजर मैंने देख भी लिया, और जिसको दिया था देश की हिफाजत का ठेका, उसी के हाथ में खूनी खंजर देख भी लिया। ये हालत है। आजम खान साहब के पीछे जितने भी ये जो लोग हैं बदनाम कर रहे हैं, वो पाक साहब इंसान है, एक सच्चे आदमी है, और आजम खान साहब के नाम से आज रामपुर जाना जाता है, समझे? इसमें किसी का हिस्सा नहीं है। उन्होंने नवाब शाही ख़त्म की है, उन्हें गरीब मजलूम शोषित वंचितों की आवाज़ को उठाया है, और ये नवाबी और ये जो पाखंडवादी जो लोग हैं उनके खिलाफ एक आंदोलन छेड़ रखा था माननीय आजम खान साहब ने, और बाबा साहेब वाला जो मिशन है उसी मिशन पे काम कर रहे थे बाबा साहेब वाले पे, समझे नहीं? तो इन्हें लगता है कि ये जो आदमी व्यक्ति है मिशन पे क्यों काम कर रहा है, क्यों शिक्षा की बात करता है, क्यों गरीबों की बात करता है, क्यों मजलूमों की बात करता है, क्यों शोषितों की बात कर रहा है, क्यों? अगर यही आदमी किसी नवाब के नाम पे ये आ, इसका यूनिवर्सिटी का नाम रख देता, किसी पाखंडी के नाम पे रख देता, मतलब है इनकी यूनिवर्सिटी को डराया धमकाया जाता, इस तरीके से मुकदमे लगाए जाते, किसी कीमत पर नहीं लगाए जाते। मगर किसके नाम पे रखा? मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी। कौन थे ये? ये फ्रीडम फाइटर थे, देश की आज़ादी के लिए लड़े, रामपुर के रहने वाले थे। उन्होंने अपने कोई पिताजी के नाम पे यूनिवर्सिटी का नाम नहीं रखा, आजम खान साहब ने फ्रीडम फाइटर के नाम पे रखा है। तो सोच लिए, पहले ज्ञान लीजिए, पहले इतिहास को पढ़िए, खोजिए, तब बकवास करिए आजम खान साहब के बारे में, समझे नहीं? और अच्छे लोग हैं, भारत के इतने बड़े नेता हैं, आप कोई कभी कोई ये इसका नेता, कभी उसका नेता, भारत के नेता हैं आजम खान साहब। और ये दिखाइए जो सरकार की ये जो तानाशाही है ये जल्दी जाने वाली है। 2024 में इसके ऊपर लोग थूकने वाले हैं सरकार के ऊपर, जैसे मैन मिस्ट्री मीडिया के मुंह पर थूक दिया, इतना थूका कि वो बेचारे यहाँ दिखते ही नहीं है, इजराइल जा रहे हैं वो, क्योंकि कहीं थूक ना दें, समझे? इजराइल में जाके वहाँ दिखा रही है एक्शन, समझे कि सब सब ये हैं। और मणि मणिपुर का कोई नहीं दिखाएगा, यहाँ की महंगाई का कोई नहीं दिखाएगा, गरीबी का कोई नहीं दिखाएगा, शिक्षा का कोई नहीं दिखाएगा, स्वास्थ्य के बारे में कोई नहीं दिखाएगा। जो सारी ये सेवाएं लंचर पड़ी हैं, सब बहन बेटियां हमारी सुरक्षित नहीं हैं। आप भी सुरक्षित होकर चला करो, ठीक है ना। इनके शासन में बहन बेटियों की इज्जत का कोई भरोसा नहीं। कब भैंसी कब आए, कब रावण कभी साधु बन के आए, तुम उठा के ले जाए। बच के चलो। बाबा साहब के जो संविधान और लोकतंत्र को बचाने की ज़रूरत है। और ये कभी देश का नाम बदलते, कभी संविधान को बदलने की बात करते हैं, तो आज संविधान को नहीं, देश को बदलने की ज़रूरत नहीं है। बदलना है तो इस देश का तानाशाह पीएम, प्रधानमंत्री, प्रवचन मंत्री नरेंद्र मोदी को बदलने की ज़रूरत है। जिंदाबाद था भारत, जिंदाबाद है भारत, जिंदाबाद भारत रहेगा, जिंदाबाद भारत, जय भीम, जिंदाबाद, जिंदाबाद भीम।
तो इन्होंने तो पूरी तरीके से करार दिया कि आजम खान निर्दोष है और उन पर फर्जी जो है केस चलाकर उन्हें साजिश के तहत जेल भेजा गया है। वहीं अखिलेश यादव ने भी यही कहा कि जो बीजेपी पार्टी है वो उनके बड़े नेताओं को तंग करने की जो है ये साजिश रची हुई है। वहीं जो सत्ता पक्ष है और तमाम लोगों का कहना है कि 104 उन पर केस दर्ज हैं और तमाम चीज़ों के साथ वो प्रूफ निकल के आ रहा है कि वो माफिया हैं, कब्जा, ज़मीन पे कब्जा किया हुआ, तमाम चीज़ें हैं। पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिए। कैमरामैन TOHID के साथ BEAUTY GIRI, national dastak।
National dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।